नमस्ते, मैं अभिनव स्वागत करता हूँ आपका Lighthouse Souls में। ये वीडियो में बात कर रहा हूँ कि कौन से ऐसे इजी सेल्फ हेल्प टेस्ट हैं जिससे आप एक अपने आप को टेस्ट कर सकते हो कि आपका एंग्जाइटी लेवल कितना है, ठीक है? तो देखो, एक मुझे याद आ रहा है आमिर खान ने बोला था थ्री इडियट्स में कि स्ट्रेस को मेजर करना के लिए कोई कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं बनाया। इतनी तरक्की हो गई साइंटिफिक और मेडिकल इसमें इतनी तरक्की हो गई, लेकिन स्ट्रेस को मेजर करने के लिए कोई इंस्ट्रूमेंट नहीं बनाया। और ये एक्चुअली फैक्ट है कि फिजिकल अगर कोई इलनेस होती है, कोई you know issue होता है, तो आपका ब्लड टेस्ट में वो मेजर हो जाता है, ठीक है? उसका आपका आ जाता है ब्लड टेस्ट में कि क्या है, थायराइड हो गया, हार्ट डिजीज़ हो गया, ठीक है, अलग अलग you know haemoglobin हो गया। लेकिन मेंटल हेल्थ और एंग्जाइटी ऐसी चीज़ें हैं जो कि आप इसको एक ब्लड टेस्ट में मेजर नहीं कर सकते। इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप हम फिजिकल हेल्थ से ज़्यादा मेंटल हेल्थ की तरफ ध्यान दें, ठीक है? फिजिकल हेल्थ पे तो आजकल बहुत फोकस बढ़ ही गया है लोगों का, फिटनेस वगैरह काफ़ी लोग न्यूट्रिशन वगैरह में ध्यान देते हैं, बट मेंटल हेल्थ पे और ज़्यादा फोकस होना चाहिए। अपना एक डेली सेल्फ केयर रूटीन होना चाहिए, मेंटल हेल्थ रूटीन होना चाहिए, ठीक है? तो अभी कैसे हम अपने आप का एक प्रिलिमिनरी डायग्नोसिस कर सकते हैं? देखो, ये जो टेस्ट है, ये टेस्ट में कहीं पे भी डायग्नोसिस नहीं होता। डायग्नोज कौन कर सकता है? डायग्नोज सिर्फ एक लाइसेंस्ड मेडिकल प्रोफेशनल ही कर सकता है, that means a psychiatrist, right? एक जो एक डॉक्टर जो रहता है वो ही डायग्नोज कर सकता है आपको, ठीक है? होलिस्टिकली आपको हर तरह से चेक करके then they they are able to diagnose a particular illness, ठीक है? ये सेल्फ हेल्प टेस्ट क्या होते हैं, एक फर्स्ट स्टेप है, ठीक है? अभी तो मुझे कुछ भी नहीं पता, मेरे एंग्जाइटी, मेरे को लगता है हाँ एंग्जाइटी प्रॉब्लम है, मैंने एक अलग से वीडियो भी बनाया सिम्टम्स ऑफ एंग्जाइटी, तो अगर आप सिम्टम्स भी देखते हो, आपको मैच कर रहे हैं कि भाई हाँ ये सिम्टम्स है, तो एक सेल्फ हेल्प टेस्ट से आप एक फर्स्ट स्टेप ले सकते हो। उस सेल्फ हेल्प टेस्ट के रिजल्ट्स अगर सपोज आप उसमें मॉडरेट सीवियर एंग्जाइटी लेवल आ रहा है या एक थोड़ा हाई लेवल पे है, तो आपको उसको डॉक्टर को दिखाना है and he will do a proper evaluation कि भाई कोई मेडिकल, कोई फिजिकल कंडीशन से तो नहीं आ रहा है। कई बार एंग्जाइटी फिजिकल कंडीशन से भी आती है, तो बहुत थोड़ा कॉम्प्लेक्स डायग्नोसिस होता है, ऐसा नहीं कि बस इजीली नहीं कर सकते, तो बट एटलीस्ट एक सेल्फ हेल्प टेस्ट से आप एक स्टार्ट कर सकते हो, ठीक है? तो उसके उस अगर सेल्फ हेल्प टेस्ट भी आप देखोगे ना, तो बहुत सारे सेल्फ हेल्प टेस्ट हैं। uh, मेरा एक्चुअली पर्पज़ ये था, uh, ऐसे तो बहुत क्लिनिकल टेस्ट्स भी हैं, जैसे बैक इन्वेंट्री है और भी कई काफ़ी हैमिल्टन टेस्ट हैं, बट मैंने वो सब नहीं लिए हैं। मैं एक सिंपल तीन टेस्ट देना चाहता हूँ अपने ऑडियंस को, जो कि पहली बात तो ईजिली आप उसको ऑनलाइन जाके भर सको, मल्टीपल चॉइस टाइप ईजी हो, बहुत कॉम्प्लिकेटेड, बहुत लंबे नहीं हो, ठीक है? सो ये मैंने तीन सेल्फ हेल्प टेस्ट निकाले हैं, तो उसके बारे में मैं बताता हूँ आपको, ठीक है? अच्छा, मैंने कुछ जस्ट उनको लिखा हुआ है एक जगह, तो मैं उसमें से लेता हूँ, ठीक है?
अच्छा, और मैंने एक और मेरा क्राइटेरिया था कि ऐसे टेस्ट जो कि सिंपल हो, दो दो तीन पाँच मिनट के अंदर आप भर के ख़त्म कर सको, ठीक है। तो दैट इज़ माई ऑब्जेक्टिव। बहुत लंबे टेस्ट के पास किसी का टाइम नहीं है भरने के लिए, राइट। सो सिंपल टेस्ट है। इनमें से तीन टेस्ट मैं आपको दे रहा हूँ, तीनों के लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। आपको सिर्फ उस लिंक पे जाना है और डिटेल्स भरना है। कहीं पे भी आपको पर्सनल डिटेल भरने की ज़रूरत नहीं है, नाम वगैरह डालने की भी ज़रूरत नहीं है। So it is totally confidential, आपको सिर्फ भरना है वो टेस्ट। एंड ये these are all test which are scientifically validated, ठीक है। तो उसका ऑथेंटिसिटी है, ठीक है। लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने दिया हुआ है। और कोई भी एक टेस्ट यूज़ करना है, तीनों टेस्ट यूज़ करने की ज़रूरत नहीं। आप तीनों टेस्ट भी यूज़ करना चाहो तो कर सकते हो, अलग अलग टेस्ट का क्या रिजल्ट आता है, बट कोई एक टेस्ट आप यूज़ कर लो वो भी चलेगा। तो पहला टेस्ट जो मैं बोल रहा हूँ वो है मेंटल हेल्थ अमेरिका website जो है, मेंटल हेल्थ अमेरिका, उन वो वो लोग ने एक बहुत अच्छा सिंपल सेवन क्वेश्चंस का एक टेस्ट दिया हुआ है, उसका लिंक मैंने नीचे दिया हुआ है। सेवन क्वेश्चंस हैं, और मतलब आप पहले पेज पे जाओगे सात क्वेश्चन आपको भरने हैं, सात क्वेश्चन मल्टीपल चॉइस के आंसर्स हैं, ठीक है। आपको एक या दो मिनट लगेगा वो करने में। उसके बाद सेकंड पेज पे वो आपसे ऑप्शनल मांगते हैं डेमोग्राफिक डिटेल्स, मतलब जेंडर क्या है, कंट्री क्या है, वो उनके इंटरनल इवैल्यूएशन पर्पजेस के लिए, जो सर्वे रिसर्च वगैरह पर्पजेस के लिए, तो वो आप टोटली इग्नोर कर सकते हो, भरने की जरूरत नहीं है। तीस नेक्स्ट चले जाओ, तीसरे पेज पे आपको सीधा रिजल्ट आ जाएगा कि क्या एंग्जाइटी का level, moderate, severe, mild anxiety, तो वो आपको रिजल्ट समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो यही एक्चुअली ये टेस्ट मैं हाईली रिकमेंड करूंगा आपको अगर करना हो। सिंपलेस्ट टेस्ट है, सिर्फ सात क्वेश्चन। मेरा एक फ्री एंग्जाइटी मास्टर क्लास होता है एवरी मंडे सेवन पी एम, ठीक है, I S T, all are welcome. जिसको भी एंग्जाइटी से रिलेटेड कुछ जानना है, मतलब जो मैं शेयर कर सकता हूँ मेरा लर्निंग, तो उसमें भी मैं ये टेस्ट हर एंग्जाइटी मास्टर क्लास जो होता है उसमें मैं ये कराता हूँ। अगर आपको मास्टर क्लास ज्वाइन करना है तो एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया हुआ है मैंने, वो ज्वाइन कर लो तो उसमें नोटिफिकेशन आ जाएगा। और वो व्हाट्सएप ग्रुप कैसे ज्वाइन करना है, नीचे एक stay connected with Lighthouse Souls करके एक लिंक है, लिंक ट्री करके एक लिंक है, उसमें उसका भी लिंक दिया है, उसका जूम लिंक भी दिया हुआ है, तो वो आप करके ज्वाइन कर सकते हो। और और मंडे, हर मंडे सात बजे जूम पे होगा ये, ठीक है। अच्छा, ठीक है। अच्छा, अभी ये सात क्वेश्चंस हैं, मैंने बता दिया इसमें कि ये है। Second is NHS, National Health Service, जो यूके का सबसे बहुत बड़ा publicly funded health care programme रहता है, एनएचएस, ठीक है। एनएचएस का एक depression and anxiety self assessment है, जिसमें आपको कितने क्वेश्चंस है, उसमें 18 क्वेश्चंस है, हर क्वेश्चंस का चार रिस्पॉन्सेज है, कुछ की ज़्यादा भी मल्टीपल चॉइस में है, बट टोटल मतलब टोटल 18 क्वेश्चंस है। कुछ क्वेश्चंस डिप्रेशन से रिलेटेड है, कुछ क्वेश्चंस एंग्जाइटी। देखो डिप्रेशन और एंग्जाइटी ना भाई बहन है, ठीक है, और मतलब आधे जो लोग को डिप्रेशन होता है उनमें से आधे लोगों को एंग्जाइटी भी होता है, एंग्जाइटी जिनको होता है उनमें से आधे लोगों को डिप्रेशन भी होता है, ठीक है। तो ये डिप्रेशन एंड एंग्जाइटी का एक जॉइंट टेस्ट बनाया हुआ है। आप दोनों पे मतलब कुछ क्वेश्चंस डिप्रेशन से रिलेटेड है, कुछ एंग्जाइटी रिलेटेड है, आप पूरे अट्ठारह क्वेश्चंस भर दो तो आपको डिप्रेशन और एंग्जाइटी दोनों का रिजल्ट देगा, ठीक है। तो वो आप चेक कर सकते हो, ये बहुत अच्छा है। और तो ये आप चेक कर सकते हो। एनएचएस का टेस्ट है, इसका भी लिंक मैंने दिया हुआ है। थर्ड एक साइकॉम करके एक ये प्राइवेट वेबसाइट है, साइकॉम करके, ये यूके यूएस की थर्ड लार्जेस्ट वेबसाइट है जिसका एक्सक्लूसिवली मेंटल हेल्थ पे फोकस करती है। इसमें भी एक एंग्जाइटी टेस्ट दिया हुआ है, उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। ग्यारह क्वेश्चंस है और पांच ऑप्शंस है, never, some, never, several days, ऐसा करके पांच ऑप्शंस है हर क्वेश्चन के, ग्यारह क्वेश्चन है। तो वो भी आप तीन टेस्ट है, ये तीसरा टेस्ट है साइकॉम, ठीक है, तो ये भी कर सकते हो। कुछ और पॉइंट्स है कि ये सब वेबसाइट्स आप देखोगे ना, इनमें बहुत अच्छे अच्छे सेल्फ हेल्प रिसोर्सेज भी है, वो भी आप एक्सेस कर सकते हो अपने एंग्जाइटी के लिए, आप चेक कर सकते हो, टिप्स है, रिसोर्सेज है, वो आप रेफर कर सकते हो। मेरी वेबसाइट पे अब जैसे ये ये यूट्यूब चैनल है हमारा, इसके वेबसाइट पे भी एंग्जाइटी का एक पूरा प्लेलिस्ट है, वो प्लेलिस्ट भी आप चेक कर सकते हो। और मेरा फ्री मास्टर क्लास है सात बजे, वो भी आप चेक कर सकते हो। मैं हर महीने एक वर्कशॉप लेता हूँ एंग्जाइटी का फुल डे वर्कशॉप, वो भी आप ज्वाइन कर सकते हो, उसका भी नोटिफिकेशन अगर आएगा तो आप देख सकते हो, ठीक है। तो ये मैंने कुछ डिटेल्स बता दिया है, सिंपल शॉर्ट वीडियो था। आपको कोई भी फीडबैक, कमेंट, क्वेश्चन हो, डेफिनेटली आप मुझे इसमें कमेंट सेक्शन में मेंशन करो। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और डेफिनेटली डेफिनेटली प्लीज़ अगर आपको एंग्जाइटी है तो आप प्लीज़ जाओ, दो मिनट लगेंगे ये टेस्ट कर, करना डेफिनेटली, ठीक है। थैंक यू वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू.